आपके अपने इजी कुकिंग शो के साथ में हाजिरू उमीद है आपको मेरी रेसिपी पसंद आरही होंगी आज हम फ्राइ फिश बनाएंगे तो हम अपनी रेसिपी स्टार्ट करतें लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब निकिया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइटम को दबाएं ताके आपको निव नोटिफिकेशन मिलते रहें चले अपनी रेसिपी स्टार्ट करतें यहां आपने आदा किलो मचली लिए मचली की स्मेल खतम करने का बेहतरी तरीका यह है कि आप पहले मचली को साधा पानी से दोले उसके बाद आप उसके अपर मचली को नमक और नीमू लगाके दस मिनट के लिए रख दें दस मिनट बाद धो के इसको आप फ्राइ कर सकतें दस मिनट से जादा नहीं रखना अगर आप जादा रखेंगे तो मचली तूटना शुरू हो जाएगी और सही फ्राइनी होगी तो इसको सिप आप दस मिनट ही रखेंगा नीमू और नमक को लगाके और उसके बाद इसको अच्छी तरह आप साधे पानी से जो के फिर प्रा बढ़निया सुरू आदी चै की चमपका आदा छाि चमपका पार मसाल के अंदर क्लोच्टी खाथ एक चै का चमपका चमपका चाह पर लित्यजई कत्या जादा नमक के पर करे नामक कते। तो प्रश्ट को रख सकते हैं क्योंकि नमक से हमने मचली को धोया भी था इसलिए हमने एक चाय का चमच लिए गरम मसाला हल्दी धनिया पाउडर ये तीना चीज़े हमने 1 फोर्ट टी स्पूल लिए नीमु का रस लिए यहां हमने एक खाने का चमच लस्ट का पेस्लिया हमने एक खाने का चमच एक चाय का चमच बेसल को कुकिंग आयल चाहिए होगा हमें चले हम अपनी रस्पी स्टाट करतें सबसे पहले यह जीरा धनिया अजवाइन जो हमने लिए इसको हम भूनें एक फ्राइपन ले उसके अंदर रहे तीना चीज़े डाल देंगे ज्यादा आप पाट लेंगे लिए इसको तर्स घंड ने धोली चाहिए इसको हमने लेन यह तार लियो मरत पहलों लेंगे जुरल गराँडार बिद देना थभाई 10 वं को यहास्तर अपनी तको आप नुच्ट होजा चना हो जालिए यह हमने मेन तो खिर जेरा धनिया और आप जिसमें कुटीवी लाल मिर्च, नामक, गरा मसाला, हल्दी, धनिया पाउड़ा रहा है एक चाय का चमच बेसन, एक खाने का चमच लसन पीसा भाय हमने, थोड़ा मोटा मोटा पीसा आप बारीक भी पीस सकते एक खाने का चमच नीमु करस, मसालो को मिक्स करेंगे इसमें हमने एक खाने का चमच कुकिंग ओयल डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे अगर आपको लगे के मिक्स नहीं हो रहा मसाला तो हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे आप थोड़ा थोड़ा करके डालिएगा ताके पानी जादा नाओ, अब इसमें ज़रा सा पानी और डालेंगे, तकरीबन दो खाने के चम्मच के करीब पानी डालेगा, यह हमने मसाले को ची तरह मिक्स कर लिया, यह हम मचली की पीसिस जालेंगे इसमें, अब आप कोशिची क मचली पे सारा मसाला लग गया है, अब इसे हम एग हंटे के लिए फ्रीज में रखनेंगे, वैसे तीन घंटे आप इसको फ्रीज में रखेंगे, कुछ लोग ओवरनाइट पूरी डाथ के लिए फ्रीज में रखते हैं, वह भी कोई मसला नहीं है, अब जितना देर आप इस मचली को मसाला लगा के हमने फ्रीज में रख दिया था, एक घंटा गुज़र चुक है, अब हम मचली को डीफ्राइग करेंगे, आपको जिस चीज में असानी आप उसमें फ्राइ कर लीज़गा, यह हमने फ्राइपन लिए, डीफ्राइग के लिए तेल लिए, तेल गरम कर तक लिए पैसी की तक के शिष्य पिश्पी करेंगे पीं। हमारा प्राइपन जड़ा बढ़ा है, तो उसमें सारे पीष्चिस एक साथ अगें। जब आप मचली की पीसिस डाल लें तो आप पारन उसको मचल के लाएगा वना सारा मचला सुझ जाए दूसको, तारा मचला सोल दो ही मचली, तो एक तरह से गोल्डन थोड़ा सो होने जुजेगा उसके बाद उसको पढ़िए, दो मिनट बाद आप मचली को पलट लीजेगा, कि उसा थरी मेचली मुछने प्लत लीजेरो, चालन थिजेगा, वा मारे, जिए लीजेशा, उसा उते लाड है वाएगा नहाँ पाले की बाद दूसेशा, गल लीजेगा, थान्या फ्सक्वाट गता बजवा एक एक तान्सूस आएगा, पन्सक्षदान लाएएगा, प्लत सब्सक्राइब कर सकते हैं, या तेल ज्यादा होगा, और ज्यादा तेल होगा, तो सब्सक्राइब कर सकते हैं, होगा, छोगरा, पिंगा, पिंगा, बधार, भूषओर, टेस बूर्द कर सकते हैं, ताकर तो इसको बूर्री कटे, इसको न्लीक कर साता हैं, अब इसे हम पल्टेंगे, यह कितना प्यारा इस तक गोल्लों के लाया मसाले को दो मिनट हम बूसी तरब भी रखेंगे ताकि दोना तरफ से गोल्लों के लाया अब हम ने सारी मचली, इसको भी 2 मिनट के लिए दूसरी साइड से भी करेंगे, बहुत कर बहुत्त कि अब हम रहने 2 को दो मिनट हो गए, दूसरी साइड को भी, यह कि पल्ट के लिखा रहे है यह तक बहुत है लचली, लुट में घर शरुमयices पसाड के रिखाया है प्लेट में टीशू पेपर रख लेंगे ताके एक्स्ट्र आयल रिजस्ट करने मच्ट्र यह मच्टी रिकार में ताके इसमें एक्स्ट्र आयल लिकर रहा है अगर आप लोग चाते हैं के मजी क्रिस्ट्पी बने तो आप कड़ाई में हलके सीले पर भी रख लेकिन हम लोग जड़ा हैं तो इसके हमने यह कवे के ऊपर जो है सारी मच्टी को यह किनारे पर रखा है ताके जो एक्स्ट्र आयल होगा वह सारा सेंटर में आजागा और आपको नजर ही आ रहा हो मैं फोकस कर रही हूं कि यहां पर और मच्टी नहां रिख हो रहा है क्योंकि जब हम कड़ाई पैल या कड़ाई में इसको दीफ्राई करते हैं तो मच्टी बहुत जर्स कर लेती है तेल अपने अंदर इससराइप पर रखें और 2-3 मिनित पर इसके बाद आप पलक से दूसरी साइब से लिकरना है यह हमने चार मिनाट की करीब इसके अब तवे पर खोड़ से रखा है और ताके और आपको नजर आ रहा हुआ अब इसे हम प्लेट में डिशॉर्फ करतें यह मच्टी फ्राई हो चुकी है जिसरा की आपको तरकी ताके अधर कोई एक्स्ट्रा आइल और भी है तो सार एब्सॉर्फ कर लेगा टीशु होता है कि देखी कितना प्यारा कलर आया और इसकी फिश्पू भी बहुत प्यारी है इसी तरम सारी लिका के लिखाते हमारी फ्राई फिश तियार है इसको आप हरी चटनी के साथ खाए कहरी की चटनी जो मैंने आपको बताई थी उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे उसके साथ खाएं बहुत मज़े के लिखती है मच्छी फ्राई फिश तियार है उमीद है आज की रेसिपी भी आपको पसंद आई होगी रेसिपी पसंद आए तो लाइक करे दोस्तों को और अपने अजीजों को शेयर करें इन्शाला जल्दी किसी नई रेसिपी के साथ हाजर होंगे अल्ला हाफिज